आशा करता हूँ, आप सब बहुत अच्छे होंगे, मेरे नाम ऐसे दान तक नहीं हो तरी, Study IQ पे आपका बहुत-बहुत स्वागत है, देखिए हम माइकल फेराडे की बायोग्राफी को रिव्यू कर रहे हैं, उनकी जीवनी को देख रहे हैं, और पार्ट टू है उसका, यह प कोईरी हो, तो मेरे Facebook page से टेंडर स्कोर Education Connect पर पूछ सकता है, किसी भी चीज़ को लेके कोई भी कोईरी हो, तो प्लीज पूछिए, मैं जरूर आंसर करूँगा, तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखिए हमने काफी चीज़े देखी थी, माइकल फेराडे की, हमने देखा थ रहे थे, उसके बाद Humphrey Davy के assistant बने, फिर वहाँ पे बहुत ही successful chemist बने, और उसके बाद electric field और magnetic field इन दोनों को combine करने का काम इन्होंने शुरू कर दिया, इन्होंने ये देखा था कि needle deflect हो रही है, जब ये electric current उसमें दे रहे हैं, मतलब पूरा experimental setup था, जो ये indicate करता था, कि magnetic field कहीं ना कहीं, present अब ये तब ही तो deflection होगा ना, field मतलब force है ना, तो ये चीज़ है, तो ये सारी चीज़ हमने देखी थी, अब आगे देखते हैं, देखिए, जहाँ आप हमने खतम किया था, मैंने आपको ये बताया था, कि उनका एक vision ये था, कि electric field और magnetic field को combine कर दो, वो तो हो गया, उसके बाद उस चीज़ से ये देखो कि light पे क्या effect पड़ता है, और अगर light magnetic और electric field से deviate हो गई, तो ये बहुत बड़ी उपलब्दी है, क्योंकि उसके बाद हम light को अपने हिसाब से control कर पाएंगे, हम field के हिसाब से light को control कर पाएंगे, और अगर energy को अपने control कर लिय तो भाया आप भगवानी है, लगगए, ठीक है, जो कि बाद बें हमको relation भी मिला, ठीक है, तो ये उन्होंने पुरा का पूरा कुछ सोचना शुरू कर दिया, तो अब light क्या होती है, light तो एक पूरा का पूरा spectrum होता है, band होता है, आपको पता ही होगा, कि जो हमारा पूरा band ह वो spectrum है, वो दो में divided है, ultraviolet, visible और infrared, ठीक है, हम यहाँ पे हैं, हम visible region में हैं, तो visible, यह अलग-अलग frequency और अलग-अलग wavelength का एक spectrum होता है, तो ultraviolet अलग spectrum है, infrared अलग spectrum है, और visible region जो web gear, ठीक है, यह एक अलग spectrum है, तो हम इसमें हैं, तभी तो हम चीजों को देख पाते हैं, ठीक है इन जब इन सबको अब पूरी की पूरी इस visible spectrum को, और इन colors को, with your violet, indigo, blue, yellow, green, orange, और red, इन तीनों को जब आप combine कर देते हैं, सातों को तो आपको white light मिलती है, ठीक है, जो कि हमको visible है, मतलब यह पूरा का पूरा जितनी भी जगह है, और जो फैली हुई है, वो white light ही है, अगर इसी तरह light को deviate किया जाए, अब भया, light से एक beam निकाल लो, ठीक है, light से एक beam निकाल लो, जिसमें particle जो बहुती linearly arranged होते हैं, उसको कहते है polarization, उस process को कहते है polarization, ठीक है, जैसे चावल के जथे में से आपने एक चावल निकाल लिया, उसी तरह से light के spectrum में से एक beam निकाल लो, ठी polarization कैसे attain किया जाते है, देखे, polarization बहुत important होता है, polarized glasses आते हैं, ठीक है, अगर आप उन glasses को पहन ले, तो जो reflection होता है सामने का, जैसे गाड़ी आपके सामने से आ रही है, बहुत जबरदस्त reflection परता है आपकी आँखों से, और दिखता नहीं है, वो चीज नहीं होगी, आप आर कर नहीं पाए, experimental पूरा setup था, current दिया, इन्होंने light fall हुई, लेकिन light deviate नहीं हुई, बड़ी problem में आगे, उन्होंने का, यह experiment तो पूरी की पूरी तरह फेल हो रहा है, बहुत परिशान थे, बार बार experiment कर रहे थे, लेकिन यह failure मिल रहा था, उसके बाद उन्होंने सोचा हो स हैं, तो हम क्या करते हैं, medium बदलते हैं, तो उन्होंने unginate chemicals use किये, unginate acids use किये, बहुत चीजे, हर एक चीज अलग-अलग glass use किये, लेकिन चीजे सही नहीं हो पाई, ठीक है, उनको success नहीं मिली, तो गुसे में उन्होंने क्या किया, चिड़ में उन्होंने क्या किया, या मज ज़्यादा थोड़े से मतलब जलने लगे थे, ठीक है, तो envious हो गए थे, जिसकी वज़े से Humphrey Davy ने बोला कि एक काम करो, तो optical glasses को improve करने में लग जाओ, तो जब Michael Faraday optical glasses को improve कर रहे थे, अब उनको इस ब्रांच की कोई भी knowledge नहीं थी, तो 7 साल उन्होंने experiment किया, और उनको कोई भी कुछ भी success नहीं मिली, तो एक उन्होंने glass brick रख दी थी, उस समय as a souvenir, कि ये मुझे मेरे failure की याद दिलाता रहेगा, तो वो उन्होंने use की, ठीक है, उससे उन्होंने light pass कराई, और guess what, light deviate हो गई, जबर दस्त खुशी का पल था, इतने सालों के बाद, सालों की मेहन के बाद, जब success मिलती है, तब तो कमाली हो जाता है, वो एक अलगी स्वात होता है, ठीक है, तो बहुत अच्छे से चीजों को handle किया, और finally ये प्रूफ करने में सफल हो गए, कि light magnetic field से effect होती है, बहुत ही ही जबरदस्त relation है, भया, C is equal to E by B, देखिए physics में क्या होता है न, it's all about energy and forces, हम सिर्फ energy निकालते हैं, force की help से, पूरी की पूरी physics पे ही based है, अब energy वो electrical energy भी हो सकती है, वो light energy भी हो सकती है, वो अब जिस भी branch की बात कर रहा है, mechanical energy भी हो सकती है, ठीक है, वो होती है, जैसे अगर example है, तो जो इनकी फेराडे ने जो अपनी electric dynamo invent कीती, वो क्या कर हो रहे है, बड़े-बड़े mission से accomplish हो रहे है, एक बहुत ही basic principle microfaraday का follow करती है, जिसको आगे Tesla ने उसको एक कदम आगे ले गए, फिर उसको Einstein ने pursue किया, तो ये basis, base बना गए हर एक चीज का, ठीक है, तो इस तरह का चीज़े थी, ठीक है, अब क्या होता है, कि finally, वो ये मैं already को बताई चुका हूँ कि पूरा का पूरा electric motor वो construct करते हैं और electric dynamo बनाते हैं, छोटा सा dynamo होता है, देखिए principle बनाते हैं, electric dynamo नहीं बनाते हैं, वो इसकी नीव रख जाते हैं, electric field और magnetic field को बिल्कुल manipulate करके, वो जो turbine है, जो छोटा सा उनका rotor होता, वो घूमने लगता है, औ अब उसके बाद वो finally series of experiment करते हैं, एक के बाद एक के बाद एक experiment करते हैं, electric, जो electric field होती है, मतलब जो electricity होती है, वो उनकी branch of specialization होती है, हाला कि Michael Faraday शुरू में तो ऐसा chemistry थे, chemistry के काफी experiment किये, बट इन्होंने बहुत जगा जो है, अपने हाथ आजमाए हैं, काफी diverse field में बहुत ज़्यादा knowledge नहीं थे, लेकिन हर जगा, फिर वो चाहिए heat electron, मतलब chemistry में भी मतलब, तो उसमें भी इन्होंने बहुत अच्छे अपने हाथ आजमायते हैं, Faraday's law of electrolysis तो बहुत important है, बहुत ही ज़्यादा famous है, ठीक है, तो electrolysis क्या होता है, चलिए, यह आप comment box में में मुझे बताईए, एक question तो बनता है, ठीक है, electrolysis बताईएगा क्या होता है, तो chemistry में भी और diverse field में भी अपने हाथ उन्होंने आजबाया और अच्छे घासी उनको success मिली, ठीक है, तो अब हम देखते हैं, कि उनका आगे का जो उन्होंने law दिया है, जो Faraday's law है, बहुत famous law है, जिसकी वज़े से भईया हमारे घर में बिजली आती है, वो क्या है, एक चीज़ और बताना चाहूंगा, scientist अक्सर depression के शिकार होते हैं, उनका brain इस तरह से design होता है, कि उनको अक्सर depression होता है, चाहे वो Tesla हो, चाहे वो Michael Faraday, खुद ही क्यों नहों, आखरी में इनको depression हुआ, ठ होती है, जो उनको guide करती है, आप चाहें interviews देख लिजाए, चाहें उनकी autobiography पढ़ लिजे, Tesla तो यहां तक बोलते हैं, कि मेरी तो outer space वाले लोगों से बात होती है, उनको सब पागला समझने लगे थे, इवन हमारे mathematician Ramanujam, वो ये बोलते थे, कि जो भगवान है, जिन भगवा ठीक है, तो अब हम देखते हैं, electromagnetic equations, ठीक है, फेराडे की electromagnetic equation देखते हैं, लेकिन इससे पहले मैं आपको यह बताना चाहूँगा, कि फेराडे's law क्या है, ठीक है, तो फेराडे law क्या कहता है, जब भी flux change होता है, एक EMF generate होती है, magnetic flux क्या होता है, देखिए, magnetic flux को denote करते हैं, फाय से, ठीक है, और formula होता है, B integration DS, integration calculus होता है, integration differentiation, ठीक है, आप अपने, कोई भी एक strip ले लिजे, इसको integrate कर दीजे, तो पूरी की पूरी इसकी value मिल जाती है, proper limit लेते हैं, और बहुती जबरदस्त चीज होती है, maximum technical चीजों में य काम आती है, और पूरी की पूरी math calculus से ही, पूरी की पूरी physics calculus से ही proof की जाती है, ठीक है, तो इसको मैं बताता हूँ, यह तो इसका mathematical interpretation होता है, DS जो होता है, surface area, मतलब किस area को आप integrate कर रहे है, अगर आप आपनी table को भी integrate कर रहे है, तो उसका भी एक area है, तो उसका पूरा का प produce होगी, तो यह जो magnetic flux होता है, यानि कि magnetic field lines, अगर surface के perpendicular है, 90 degree गिल रही है, 90 degree पर fall हो रही है, तो उसको कहता है magnetic flux, अब आप इसको change कर दीजे, तो आपको मिल जाएगा EMF, जिसको मोटे-मोटे तोर पे electric field कहता है, वोल्टेज कहता है, वैसे तो इसकी proper definition होती है, कि the potential difference between two terminals when the circuit is closed, लेकिन खेर इसको अगर समझाने बैटोंगा, तो बहुत जादा मुझे फिर काम करना पड़ेगा और deep में जाना पड़ेगा, ठीक है, तो सबसे इसका आसान मतलब यह है, कि आपको बिजली मिल रही है, देखे, NTPC है, ठीक है, NTPC हमको बिजली मिलती कैसे, मैं आपको बताता हूँ, coal को हम synthesize करते हैं, बड़े-बड़े power plants में उसके बाद फिर heat energy जो होती है, वो electrical energy convert होके पूरी की पूरी, वो उनका पूरा-का पूरा setup होता है, घर-घर जाती है, तार बिचे होते हैं, बड़े-बड़े देखे हैं यह power plants, तार बड़े-बड़े बिचे होते हैं, poles में जाती है, खंबो में जाती है, उसके बाद वो poles किस से connect होते हैं, transformer से, transformer बहुत जबरदस्त चीज़ होती है, हमारे घर में क्या आती है, AC की DC हमारे घर में alternating current आता है, तो यह जो alternating current होता है, यह इसकी बहुत जबरदस्त voltage होता है, 1000, 2000, 3000 वोल्ट इतना नई सह अगर इतनी जादा बिजली अपने घर में दे दें, तो फुक जाएंगे हमारे जो की appliances हैं, खतम हो जाएंगे वो, क्योंकि हर एक appliance, हर एक instrument की जो भी हम यूज कर रहे है, उसकी particular limit होती है, ठीक है, 100 वोल्ट की rating होती है, अपने देखा होगा, bulb में लिखा होगा, 60 वोल्ट, 80 वोल्ट जादा देदेंगे, तो वो बेकार हो जागा, खराब हो जागा, ठीक है, तो transformer क्या करता है, intensity को कम करता है, ठीक है, तो transformer का यही काम होता है, कि कम से जादा बढ़ा और जादा बहुत जादा हो जादा हो जाए, तो कम कर दो, यही transformer का का काम होता है, तो transformer इसी principle पे चलता है कि flux को change करो emf produce होगा और इसका यह पहला law है और दूसरा law यह है कि जब भी flux change होता है d5 by dt यह produce होता है यानिकि e is equal to minus d5 upon dt यह उसका actually extended version है क्योंकि 5 की value जो होती है वो b होती है b into ds होती है तो आप उसको भी लग सकते हैं ऐसी कोई दिक्कत नहीं है वो expand करके तो e is equal to minus d5 by dt minus lens law के कारा उड़ाता है क्योंकि oppose करता है मतलब जिस चीज से वो produce होता है उसको oppose करता है ठीक है तो यह total principle है यह दो फेराडे के बहुत important law है जिसकी वज़े से हमारे घर में बिजली आ रही है कि भई यह flux change करो तो voltage आएगा और वो जो voltage होगा क्यों आ रहा है क्योंकि time के साथ variation हो रहा है हमारे flux का ठीक है देखे अगर किसी को भी time से divide कर दे तो वो rate हो जाता है ठीक है तो यह चीज़े हैं तो I hope आप समझ गए होंगे मैं जो बताने की कोशिश कर रहा हूँ देखे मैं बहुत simple language में बता रहा हूँ क्योंकि physics है ठीक है और physics से वैसे ही बहुत दूर भागते हैं देखके लगता है रे बापरे क्या दे दिया यह लेकिन ऐसा नहीं है बह हम सीधा electromagnetic equation की बात करते हैं देखें क्या हुआ था कि अभी मैंने बता है कि light deviate हुई magnetic field से proof दो लोगों ने कहा ठीक है scientist ने बला तुम पागल हो गए हो proof दो mathematical proof किदर है वो तो ठीक है चोल experimental I want mathematical proof where is this तब फेराडे को तुक हुआ फेराडे ने कभी schooling attend नहीं की ती और यही problem थ मैस्स उनकी बहुत अच्छी नहीं थी और प्रॉपर स्कूलिंग ना होने के कारण वही चीजों को प्रूव नहीं कर पाए क्या था कि फेराडे जो थे देखें फेराडे ने experiments किये वह experimental physicist थे ठीक है उनका काम किस ने किया James Clark Maxwell Maxwell एक जबर दस्त इंसान थे बहुत बड़े genius थ ठीक है जो कि Maxwell थे बहुत ही अमीर घराने में इनका जनम हुआ था बहुत अमीर थे चाहे तो अराम से जिन्दगी भर एशों की जिन्दगी एश की जिन्दगी कारते लेकिन भाईया लोगों को ऐसा मनजूर नहीं होता है जो उजबर दस्त जिनका mind होता है revolutionary mind होता है उनको तो कुछ करना ही करना है तो Maxwell ने physics चुनी हाला कि Maxwell जो थे वो mathematician थे ठीक है वो physicist नहीं थे लेकिन उनको physics के लिए जाना गया क्योंकि जो आप ये screen पे देख रहे हैं न ये इस चीज से इसी चीज पे पूरा का पूरा सब कुछ पूरी दुनिया पूरा universe चल रहा है ये ये जो चार equation है 1,2,3,4 ये चार equations है पूरा का पूरा universe चल रहा है ठीक है quantum physics से चल रही है हमारा mobile चल रहा है सब कुछ हमारा TV सब कुछ इससे चल रहा है अब हम इसको समझाते है थोड़ा देखिए ये दो पार्ट आप देख रहे हैं first और ये second ये जो है ये differentiation पार्ट है ठीक है और ये उसको जब integrate करेंगे ठीक है दोनों सेम है ठीक है तो अब हम ये इसको हम डेल्टा कहता है डेल ठीक है तो देखिए notations पर जाएए E और रो यानि कि हमने एक relation निकाला है हमने नी फेराडे दे और Maxwell ने एक relation निकाला है electric field और density के बीच में रो का जो formula होता है वो होता है Q into Q upon V ठीक है तो ये charge density होती है basically रो जो charge को पूरा को पूरा identify करता है charge density मतलब कितना जादा dense है वो area charges से कितना जादा घिरा हुआ है ठीक है तो ये चीज़ होती है इसका मतलब देखिए इसको गौस law कहते है physics में गौस law कहते है कि मतलब एक जो charge है ये electric field निकालने के लिए होता है कहीं पर इससे अराम से electric field निकाल सकते है तो उसको कहते है इस च चीज़ को कहते है इस फेनोमेना को कहते है electric field ठीक है ये जो create होती है charge के आसपास ये हर charge के साथ होता है ठीक है तो अगर ये charge किसी कोई भी माली जी circle है उसको पूरा का पूरा क्या कर रहा है ये पूरा का पूरा round कर रहा है रिवाल्व कर रहा है ठीक है उस चीज़ को उस area क कर आप integrate कर देंगे तो वो आपको पूरी की पूरी intensity देदेगा electric field की ठीक है यह यह law कहता है अब यही law अगर magnetism में आप apply करेंगे तो zero हो जाता है ठीक है magnetic field में कोई ऐसा कुछ नहीं होता है अब यहाँ यह दो जो equation है यह बहुत important है इसमें क्या हुआ electric field और magnetic field combine कर दी है Maxwell ने ठीक है तो तो बहुत अबर्दस relation हो किसे तो आप कुछ भी कर सकते हैं आप electric city को ही control कर सकते हैं जो कि आज हो ही रही है हम अपने हिसाब से voltage दे सकते हैं अपने हिसाब से voltage को control कर सकते हैं even stabilizers होते हैं अगर आपको बहुत सब इन ही questions की ही बदालत है ठीक है तो यह चीज है उसके बाद यह भी question जो है यह पूरा का पूरा magnetic field और electric field को combine करें इसको displacement current बोलते हैं यह जो जे होता है बहुत important term है यह बाद में Maxwell ने add किया था जिसकी वजह से जो light पूरा का पूरे as a wave हो गई थी ठीक है क्योंकि पहले as a static बोला जा रहा रहा था बाद में यह साबित कर दिया था इस term को add करने में ठीक है जब आप magnetic field हटा लेते हैं तब भी वहां पे intensity जो है current की रहती है उसी को displacement current बोलते हैं ठीक है और यह velocity of light है इसी से ही वो equation आती है ठीक है यह पूरा का पूरे derivation होता है जो मैं बोलता हूँ कि c is equal to one upon under root mu naught epsilon naught पतलब इसी से ही light की speed को proof किया गया इन equation से ठीक है तो यह Maxwell का बहुत बड़ा काम था जिन्नों ने revolutionize कर दिया Maxwell और Faraday ने दोनों ने मिल के ठीक है तो आगे देखते हैं क्या हुआ बहुत ज़्यादा physics पढ़ ली काफी चीज़े हमने देख ली उमीद करता हूँ कि आपको कुछ अब पता चला होगा कि कैसे चीज़े काम करती है ठीक है research काफी कम करने लगे इसका मतलब यह नहीं कि पूरी तरह से उन्हें काम से सन्यास ले लिया ऐसे नहीं दे बहुत ही active इंसान थे देने भर काम करते हैं लेकि उन्हें थोड़ा सा कम कर दिया ठीक है अब क्या होता है कि मैंने अल्रेडी बताया था कि हर एक scientist शुरू से ही यह जानने में लगा है कि एक single force हो जो पूरे universe को गवर्न करें ऐसी कोई हम theory निकाल दे the theory of everything Stephen Hawking ने भी अपना लगबग लगबग पूरा जीवन उससी को imagine करने में लगा दिया तो उसके बाद यह चाहते थे कि कोई ऐसी पूरी की पूरी मतलब कोई ऐसी theory मिल जो हर चीज को explain कर दे और यह चीज बताना चाहूंगा कि 1850 हाने आते आते तक यह काफी चीज़े imagine करने लगे यह बोने लगे कि magnetic field lines भी होती है और वो दिखती नहीं है जो कि सही बात है भाई बिलकुल सही बात है ठीक है अर्थ एक giant magnet है और sun जो है वो हमको touch करता है क्योंकि sun की light होती है light की speed gravity से effect होती है यह फेराडे में पहले ही सोच लिया था एंस्टीन ने बाद में प्रूफ किया ठीक है light bend हो जाती है gravity के कारण और अगर वो bend हो दी तो उससे time भी change होगा इसका मतलब कहीं ना कहीं हम time को control कर सकते है light की speed के through ठीक है और light की speed कैसे vary करेगी gravity के through पुरा relation होता है ठी magnetic field lines इसके अब पूरी दर ड्रॉक कर नहीं पाऊंगो मैं अब देख लिए इंटरनेट पे बहुत अवेलेबल है कि वो magnetic field lines होती है core rotate कर है जिसके बाच है magnetic field है तब ही जो होती है जो चिडिया होती है उनमें inner magnetic compass fit होता है उनके दिमाग में ही magnetic compass होता है इसलिए आराम से वो migrate क सकती है ठीक है अठारा सो पच्पन तक फेराडे का जो माइंड था पूरी तरह से फेल हो गया ठीक है और बिल्कुली मतलब साथ हाते आते एक दब वो कुछ सोच भी नहीं पारते है और यह आम तोर पे होता है जो brilliant minds होते हैं एक टाइम पे क्यूंक और control भी नहीं होता है उ honor of a knighthood सर लग जाता इसके आगे ठीक है कोई भी personality के आगे जिसको यह मिलता है उन्होंने बोला कि आप यह achieve करी आपने इतना ज्यादा काम किया हमारे लिए उन्होंने का कि नहीं मुझे नहीं करना मुझे आकरी तक Mr. Faraday Lander रहना है हाला कि उन्होंने cottage accept कर लिया तो जो उन् अफनाया जाता है और छोटा से एक statue बना हुआ है इनके honor में सेवाय प्लेस पे जो कि engineering का institution है और technology का institution है ठीक है यहाँ पे देखिए वैसे तो इनको जितना honor किया जाए उतना कम है ठीक है इनको Nobel Prize नहीं मिला है और Institute of Physics यह इतने प्राइस मिले हुए हाला कि इनको Nobel Prize मिलना च greatest scientist को बहुत great great scientist को नहीं मिला है यह तो बिलकुल उससे सोच से बाहर है जिस इनसान ने पूरी नीव रग दी सब कुछ जबरदस तरीके से बदल दिया उसी को Nobel Prize नहीं है ठीक है उस prizes बैसे भी define नहीं करते किसी की intelligence को तो जितने भी इनकी तारीफ की जितने भी इनको honor दिया बन कर लिया था इतना उठ नहीं पाते थे तबे बहुत खराब थी तो यह बड़ी दिक्कत थी लेकिन उसके बावजूद वो हमेशा imagine करते थे और एक बात Maxwell ने इनको gift किया था जब यह mathematically प्रूव नहीं कर पा रहे थे तो Maxwell ने पूरी equation बनाई जो मैंने आपको अल्डेडी दिखा चुका हूँ इनको as a gift उनको दिया तो Michael Faraday बड़ा कुश हुए और finally उप पब्लिश हुए और तहल का मच गया physics के दुनिया में तो यह हमारे Michael Faraday के lecture का end है one of the greatest scientist amongst all कमाल के इंसान कमाल के scientist और एक जबरदस्त mind बहुत ही जबरदस्त इंसान थे आशा करता हूँ मैंने बहुत physics समझाई है इसमें क्या खरें क्योंकि इनका field ही ही ऐसी थी अगर मैं नहीं समझाता हूँ तो biography complete कैसे होती जितने भी scientist के lectures में ले के हूँगा biography ले के हूँगा उसमें physics या जो भी उनकी field related है वो तो होगी ही होगी आप मान के चलिए ठीक है और वैसे भी physics important है स लिखी हुई है उन सबका वरियंड है ठीक है इंडस वैली civilization से जबरदस्तास तक कोई civilization नहीं है इतनी peaceful इतनी developed इतनी जबरदस्त तरीके से capital oriented and society oriented as well वह यह कैसे यह possible है बहुत जबरदस्त जबरदस्त चीज़े छुपी हुई है वह रिसर्च तो करो हमारी ancient science में तो यह scientist पर होगा जबरदस्त जीनियस मेरे एक आइडियल रहे है वह ठीक है बहुत ही उन्होंने भी वह भी electric city से ही मतलब जो उनकी field थी जो इनकी specialization थी वह electric city थी तो ज़रूर बताईएगा गजब के inventor गजब के visionary comment box मताईगा अगला लिट्चर किस पर होने वाला है तब तक कुश रही है पर तरे दसे दान तक नियोंतरी साइनिंग ओफ शेर जरू करते जगा थांकी सो मच